सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें और मजीद वीडियो के लिए हमारा यूट्यूब चैनल सबस्क्राइब करें और बैल आइकन पर क्लिक करें विश्विल्लाइ रहा हुए मैं असला लेकर नासुरी आप देख रहे हैं प्रोग्राम यूज लाइन में हूँ आपताब मोगहरी आज मैं स्वीडिन में मौजूद हूँ और स्वीडिन का जो है कापिटल इसा काउम में और इसके सासा में बात करें तो हमेशा मैं अपने प् धर्ती के लिए अपने मुल्क के लिए हम निजबतने पाकिस्तानियों से ज़्यादा दरखते हैं तो बड़ी खुशी में सूस होती हैं मगर इसके साथ साथ अगर आज़ादी की बात करें तो आज़ादी के बात से लेके अब तक मसला कश्मीर हल तो नहीं हो रहा और खास सकते हैं कि दोबारा एक जान पड़ वही है उससे सबसे एहम करदार अवर्सीस पाकिस्तानियों का है जिन्होंने मुत्हद होके ना सही यूरप में अमरीका में कैनेडा में और अरब अमारात और पाकिस्तान के दिगर असला और सुबह और कैपिटल इसलामाबाद से लेकर दुनिया में एक सफीर कश्मीर बनकर हिंदुस्तान के काउंसल जर्नल और अबेस्टिश के सामने जिस तरह से इहतिजाज करते हुए दुनिया को याद दिला है कि मुझलुम कश्मीरियों के साथ इस वक्त क्या हो रहा है और दुनिया आगर मसला कश्मीर पे खामोश क्यू जिस तरह से वहां कर कश्मीर के अंदर कर्फ्यू है जिस तरह से वहां के स्पूलिजिस्टिजिस और रोजमलाटी वो चीजे हैं खाने पे लिकी नहीं मिल पा रही तो बैस समझता हूं कि अवर्सीज पाकिस्तानी अब रोड सफीर कश्मीर बनकर पूली दुनिया में इस मुटताइद हो के कश्मीर कॉस को आगे लेके चल रहें अब कि अंदर हमोवन फाकिस्तादी और जहां की इनसा की अगज़त है कि आपस में कितने वी इक फिद्राफत हों अपने नजरीये अपनी पार्टियाम अगर जब कश्मीर कॉस और पाकिस्तान का इशू आता है तो क पाकिस्तानी मुट्हिद होकर इस कास्ट को लेकर और इस इशू को लेकर आगे बढ़ते हैं। तो इसी तरह स्वीडन में भी इस तरह से पाकिस्तानी बसते हैं। के साथ कड़े हों। अच्छे तालुकात हैं और कई पाकिस्तान के अजला उसलों से लोग यहां पे बसते हैं तो भूर इस तरह से देखते हैं कि क्या स्वेडन एक खास तोर पर असले किश्मीर पर यूर्पी यूनियन में और ये लोग इनका क्या किब्दार है तो इसे भी बात करेंगे तो मेरे बोसित मेमान तारफ पराता चलो मेरे पहले मेमान है बेकरत उसें साभ जो खुद एक पांसलर है यहां के जो माझन पर समय तो कि चार्ट वर्टबा से ज़्यादा यहां के लोगों ने इनको वोड देखे और जो है एलेक्ट किया है और इनका यहां के सियासत में और कश्बीब कमिटी के विए साबिक सदव हैं और इसके साथ साथ सुड़न में जो पाकिस्तानी कमिटी है उनके एहम दर्माए बहुत शुक्यासत आपका कि आप हमारे साथ मुझूद हैं और आपके वक्त लिकाला मेरे प्रूराम के लिए दूसरे बेपाने मेरे डाटर मेरे प्रूराम के लिए मौरूफ सहापी है और रॉइटर है और आपका एक गहरी नज़र है खास ओर पर यूर्पी यूनिन और पाकिस्तान के तालुकाप पर आपके भी गोश्च लिया कि आप आमारे साथ में बढ़िए बड़ी साथ आपकी तरह आपकी तरह आँगा कि स किस तरह से देख रहे हैं खास तरह आपर आपके तरह तक आपके तरह से कश्मी के सीर्यस व्हां इस व क्रूफ बड़ी कर दूरा किसे किई होगा है लोगों पर जैसे परेजिक गनिका इस्तेमाल हो रहा है रोजाना लोग जो है वहां पर उनकू मारा जा रहा है अब तो दुनिया उस पे बोल पड़ी है तो खास्तों पर आप यहां बैठकर खास्तों पर स्वीडन की हुकूमत और यूर्पी मुनिन में किश्वीर पॉस को कैसे देखते हैं कि इतने सीरियस रुपते पे हैं शुपिया सहब आप मुझे यह मोका दिया तो मैं सब यह कहना चाहूंगा यहां कि जो भी हम ओवसिस पाकिस्तानी यहां रह रहे हैं बड़े गम और गुस्से की कैफियत में इस वक्त मेर जब से यह मसला फिर से जिन्दा हुआ है तो हमारी तकरिवान रात को नीदे हमारी हर चुकी है खाज कर जब हम यह सुन रहे हैं कि हमारे भाही बहन भाही जो हैं वो कश्मीर में किस तरह किस जुम से गुज़र रहे हैं तो यह ऐसी कैफियत है जिसको लाफ्जों में बयान करना जरा मुशकल है लेकर हम बड़े सब के सब जो यहां मैंने जिन से भी राब्त जो बिल्कुल किसी भी तरह से इसको तस्लीम नहीं किया जा सकता है यह जब तरफा तो पर उनने इस मुसले को जो गुज़र वह इस तरह बड़ी डिटाई से जो उसको इसको अमर्ड किया है तो इसको हम कभी भी इस कुबूल नहीं कर सकते कभी भी कभूल नहीं कर सकते हैं मगर एक तरह है कि इस वक्त जो एक गुर्पी इवन की बात करें या सफरती लेवल पर बात करें तो मैंने जैसे कहा अपने इंट्रो में भी कहा कि आप वो लोग हैं जो अब सफीरे पाकिस्तान के साथ सफीरे कश्मीर मी बन चुके हैं क्यों स्वीडन या फिर इसके साथ साथ यूर्पी यूनियन वाकरी सीडियस लुक्ते पे कश्मीर का जो बयानिया हैं जो आपका वो समझ पाए हैं मैं को हूँगा कि बदकिस्मती से ऐसा नहीं दो सका उसकी वज़ा क्या हो सकती है वो बहुत सी वजवात हो सकती हैं लेकिन मैं स फिके दिस दरह ऑन इस मुसले पर इस मसले पर से सरिious लियना चाहिए उस तरह नहीं दिया गया है इस था नहीं है ऌंक imprintire иты के सदर के सहाब सहाब थी मेरे साथえー जिंरल सेकेटरी थे कंद्र of 16 साल हमने काम किया है तो यस दुरा now थे पार्डिमेंधिर्टियर्यैंसे मुड़ा कि आज आते हैं कि यहा हम फार्न आफिस से मुड़ा को हिं एक फार नाफिस से मुड़ा का थे हैं कि pale स्यासत में उनको थोड़ा बहुत पता है लेकिन ऐसे लग रहा है कि इनके अपने अपने मुफादात जो हैं वो इनको पहले ज्यादा आजीज हैं बजाए इसके के यह हूमन राइट्स को देखे हैं या किसी जहमुरियत को कि मसाल से उस नगदा नजर से देखे हैं तो यह मे कि कुछ न कुछ हमारी को जीराई होती है लेकिन हम उससे सटिस्फाइ नहीं हैं पिल्गुल जाप आप क्या समझते हैं कि कश्मीर का इशू है अभूमन जैसे हमारी भी गलतिया हैं मैं इसलिए यहां पर ऑनियर भी तसलीम करूँगा कि माजी भी इतनी हुआ होते रही हैं उनके एलेक्टिक सेनेटर एलेक्टिक जो है नैशनल असेमली के मेंबर कश्मीर कमेटी में बैठे हुए लोगों को कश्मीर का इशू का पता नहीं है अविन के हमारे जब पिछली पाक्स्टन पे उस पाटी की गॉर्वर्मेंट थी तो वहां पर M.N.S. आप से एक को कैसे प्यान करेंगे और वहां की C.M. कौन है यानि के वहां की चीफ मिनिस्टर का एक नैशनल असेमली के मेंबर को जो कश्मीर कमेटी का मेंबर है वो स्वीडन आके अगर स्वीडन हुकुमत से बैठे के बात करें को उसको वहां का C.M. का भी पता नहीं के वहां के वहा बहुत शुक्रिया अब्तदार में जो आपने बातें की हैं मैं बिल्कुल उन तमाम से तफाक करता हूँ और आप यह भी जो कह रहे थे बरकसा भी के यहां पर जो पजीराई नहीं हो सकी या बहुत से लोग उस मसलह किश्मीर को नहीं समय दे मेरा यह कहना है कि पाकिस्तान जएधा से जएधा लोगोंको यह है कि किश्मीर के एक हिस्तान ने कव्जा किया हुआ है अबकी हमारे पास हमने हिंदुस्तान से लेना है यह परकस्तान की जनाब बभी जो है वह हिस्ता है और इसके लिए हमने कोशिश करनी है सबसे पहले अगर मसले किश्मीर को अगर आप नहीं समझ सकते तो आप दुनिया के सामने जाके उन से मदद नहीं ले सकते इस मसले को हल करने के लिए तो बहुत ही मुक्तसर पहले मैं बताना चाहूंगा और यह बहुत जरूरी है और मैं बहुत हैरान होता हूं कि जब लोग किश्मीर पर बात करते हैं मीडिया पर बात करते हैं लिखते हैं मैं हैरान होता हूं कि आप थोड़ी से पहले मेहनत कीजिए थोड़ी से आप तारीख को पढ़िए आप तहरीक अजादी किश्मीर को पढ़िए फिर आपके आके बात कीजिए तो सबसे पहली बात यूँ यह है कि अगर हम जब 47 में अगर हम चले जब अंग्रेज जहां से जा रहे थे तो 3 जून 1947 का जो कानून अजादी हिंद बना था जिसके ताहत पाकिस्तान और हिंदुस्तान बने थे उस कानून के ताहत उस वक्त रियास्त जम्हु कश्मीर की पॉजिशन क्या थी रियास्त जम्हु कश्मीर जो है जब मैं रियास्त जम्हु कश्मीर का नाम लेता हूँ तो इसका रकबा जो है 2,22,236 मरबा किलो मेटर है ये दुनिया के 111 आजाद और खुदमगतार मुमालक से बढ़ा है ये कुछ छोटा सा खिता नहीं है कानून आजादी हिंद के तैट जो हिंदुस्तान के उस वक्त पोजिशन थी लोग इसको पहले समझी नी सके हिंदुस्तान में उस वक्त एक देसी रियास्ते थी और एक इंडियन इंडिया था एक ब्रिटिश इंडिया था जो तक्सीम होई थी वो ब्रिटिश इंडिया की हुई थी ये और एडिया मुस्लम लीक तो थी वो ब्रिटिश इंडिया में थी और अलेडिया मुस्लमी रियासत जम्हो किश्मीर में नहीं थी अगर ये ब्रिटिश इंडिया का हिस्सा होता वहाँ पे और जम्हो किश्मीर मुस्लम कॉन्फरिंस थी तो 3.1947 में 566 देसी रियासतें थी जिसमें हैदराबाद भी थी, भावलपूर भी थी, कश्मीर भी थी इनको आप्शन था कि आपने किस तरफ जाना है अब बाकी तो उन्होंने जो भी मुएड़े कर लिए अब कश्मीर का मसला जो है वो इसमिटों कि इतनी तफसील से उसमें लाने का हमारे पास वक्त नहीं है तो हम कॉट शॉट करते हैं कि उस वोगत से ये कश्मीर का जो मसला जो है ये अक्वाम मुटहदा में चला गया भारत खुद ले के गया ये 1st February 1948 को कल भी हमारी यहां पे और पार्लमी इंटरनेशनल से बात हुई तो हम उनको ये कह रहे थे कि अक्वाम मुटहदा की एजेंडे पे सबसे पुराना मसला जो है वो मसला किश्मीर है फलिस्टीन का मसला भी उसके बाद है तो पहली तो चीज़ या कि आप हम इस चीज़ को ये समझना चाहिए कि जो हम पाकिसान का जो मौकफ है किश्मीर पे पाकिसान का मौकफ ये है किश्मीरी अवाम को अपके खुद एरादियर दिया जाए वो अपने मस्तक्बिल का खुद फैसला करें तो जरूरत ही है कि जो लोग हमारे बाहर आते हैं ब्रीफिंग देने के लिए उनको कम्स का मसला किश्मीर का पता होना चाहिए और आपने बड़ी अच्छी बात की वो उस तरफ तबज़ दिलाई किश्मीर कमेटी की इस पर मैंने कई दफ़ा लिखा है हम समझते हैं कि पारलिमानी किश्मीर कमेटी की कोई जरूरत नहीं है यह पाकिसान की जो पारलिमेंट की पारलिमानी किश्मीर कमेटी है यह सिर्फ लोगों को जो है वो बलाइज करने के लिए बनाई गई है इसकी बजाए जो अजाद कश्मीर की गौवर्मेंट है, अजाद कश्मीर के प्रेजिडेंट है, प्राइमिस्टर है, उनको मौका देना चाहिए तो कि दुनिया में हमने यहाँ पर बरकसाथ के साथ हम काफी दफ़ा स्वीडिश लोगों के पास गये हैं, हम पार्लिमेंटारियन्स के पास गये हैं, जब हम जाके उनसे बात करते हैं, वो हमारी बात सुनते हैं, वो लेकर यहाँ पर हमारे अजाद कश्मीर की जो को आप रेकिनाइज करके अक्वाम मुतहिदा में आप देखें अमबेस्टर उन्होंने इम्रान खान साब ने बहुत अच्छी बात किया और मुझूदा अच्छे स्टेप्स ले रही है कि हम आलमी अदालत में जाएंगे सिक्योर्टी कॉंसिल का इगलास हुआ है वो पूरी किर्फानी कौं साथ है यह बहुत अच्छे स्टेप्स है। और वो कहते हैं मैं पाकिस्टान का सफीर बनूंगा लेकन उनसे भी जादा दनिया जो आवास सुनना चाहता ही वो किष्मीरियों के आवास सुनना चाहती है अगर अक्वाम में मुधेदा में जाके अजाद किश्मीर का प्रेजिजेंट या प्राइम जिसन खड़ा होके बात करेगा तो दुनिया सुनेगी क्यूंकर पाकिस्तान और भारत दो फरीक है बात किश्मीरियों की होनी है फैसला कश्मीरियों ने करना है, कश्मीरियों को दुनिया में बात करने दी जाए। हिंदूस को जो है, वहां पर शिफ्ट करके यानि कि प्रापर्टी लेने की भी इजाज़त है, वहां पर कारोबार करने की भी इजाज़त मिल गई, सारी चीज़ी हो गई, तो यह तरह है कि कश्मीरियों अब हिंदूस्तान उस बात से डर गया कि रिपरेंडम की तरफ ना जा है? नहीं, बिल्कुल यह ऐसे ही है कि आज देखें, सब्तर साल तक बाहरत कभी भी उसने यह तस्लीम नहीं किया कि कुछ सालस इसमें इन्वाल हो और इस मसले का हल, क्यों? इसके लिए को जानता है कि उसके पास लीगल कोई ग्राउम नहीं है, लोग उसके साथ नहीं है, औ और दुनिया बेरुनी मुल्क जो है, वो भी उनको सट्टिफाई करना उसके बस में नहीं है, इसी वज़ए से वो किसी सालसी पर आज तक के नहीं गया, और नहीं उसने रेफरेंडम की तरफ कोई कदम उठाया, उसकी वज़ए यह है कि उसे पता है कि ऐसी सूरत में उसने उसकी जीत नहीं हो सकती, तो यह जो अभी उसने स्टेप उठाया है, बिल्कुल इसी तरह है, जिस तरह कि उसके यह इससे भी जाएद है, मैं समझता हूं कि वो एक एक ऐसे रास्ते पर चल रहे हैं, कि सबसे पहले तो वो यहां जाके हिंदू जो वहां अबाद होंगे, ज यह हमारी ग्यारत के दिये इस वक्त एक बड़ा चैलेंज है, और मैं समझता हूं कि हम कश्मीरी कब तक यह खुरबाइयां देते रहें, कितने जल्म सही है हम लोगोंने, क्या एटी नाइनटी और सू उस दाही में जो है, लोगों की हड़ियां तोड़ी गया है, उनकों को कुछला गया है, और अब भी हमारे रोजाना जो है वो बेहरूंकी हो रही है लोगों की, तो मैं यह कह रहा था कि भारत जो है, वो गिल्कुड़े सोचे समझे मनसूबे के तहर तोर पढ़नेंग के तहर चल रहा है, उनको सबसे अभी जो है, वो पहले मजार्टी को मिनार् की जो हुकमत है, इनका अजन्दा भी अगर आप देखनें तो यह मुस्लमान जो भारत में रह रहे हैं, उनका देखने क्या हाल हो रहा है, तो उसका यह जब मिनार्टी में कब्दील हो जाएगा तो उसके बाद फिर वह नहीं रुकेंगे, उनका आजाद किश्मीर को लेने का भी और गल्कित वर्दतान वो अभी से कह रहे हैं कि वो किता हमरा हम इसके बाद वो लेंगे, तो हमारे मुझे खुशी है इस बात कि यह पहली हुकमत में देख रहा हूं जिसने एक देराना कदम उठाया है और बड़ी सिरियसली इस मामले को लिया है, तो इसको हमें काम जो जोहुत और फ्रेव पर मुपनी है वो दुनिया को तसलीम कराने में तकरीम कामियाब है, जबके हम हग को इनसाफ के पर होते हुए भी दुनिया को यह बावग नहीं कराए रहा सबता है तो यह हमारी नाहली है, हमें जागना होगा है पर मैंतों समय था हूँ कि अब दू जागने का वक्त और मैं समय था हूँ कि आप जीसे लोग और जोग साब दो और बहुत दो ज्यासे लोग है तो उनकी वजह से नाही नसल जाग चुकी है ये भी हिंदुस्तान को समझने आ चुका है और आना चाहिए थी जो पाकिस्तानी ये वो कौम है अगर सोई है तो सोई है अगर उड़ गई तो बड़ी मुश्किलार का सामने अगरना पड़ता है और माजी में भी अगर हमारे जो जो शहीर हैं जिसकी एक बड़ी फैरस थे औ और उन्हों ने भी जिस तरह से रियक्ट किया और जिस तरह से हिंदुस्तान को जवाब मिला अगर आप समझते हैं कि वाकितन जो आज कौम कश्मीर से लेके कराची तक जो मुतहएद नजर आ रही है फिर अवर्सीस पाकिस्तानी है इस तरह से ये नजर आ रहा है आप समझ आप की इसके दो पहलू नो पर बारत दरना चाहोगा कोई हमारे बहुत से जीज और हिस दार जोस्तार गार हैं जम्मू में हैं अउरी में हैं सीरी नगर में हैं बारा मुला में होंसे हमारा अर्वाबत रहते हैं वहां के उसे ein तानलों के बहुत रहाएं जब कि रहां से जो के प्रो इंडिया थे, वो सारे के सब इंडिया के अगेंस्ट हो चुके हैं, तो अब तक तक ये काफी अरसे के बाद इतना तबील कर्फ्यू लगा है, एक तो ये इसका बहुत बड़ा पहलू है, और इन्शालला ये तहरीक आगे बढ़ेगी, लेकर दूसरा पहलू ये ह कि हमारी जो हकूमत है, हमारे जो फॉरन आफिस है, हमारे जो इदारे हैं किया ये सोए हुए थे, ये उन्होंने ओवरनाइट ऐसा नहीं किया, उन्होंने पहली दफ़ा जब वो आया है, उन्होंने का ये हम ये करेंगे, और ये इसके लिए उन्होंने काफी अरसे से प्लै मिनिस्टर हैं वो तो बहुत कोशिश कर रहे हैं लेकिन तक्रीबन 96 कंट्रीज में पाकिसान के अमबेस्टर्स हैं हमारे कॉंसल जेर्नल्स हैं उनके पास वसायल हैं वो वहां पे रहते हैं वो क्या कर रहे हैं पर मैंने यहां के किसी यौरप के मीडिया में हमारे अमबेस्ट की कुई अक्तिविटी जो है वो सफार्ती अदाब की अदर रहते हो बहुत कुछ कर सकते हैं वो तवीरों की नमाश करवा सकते हैं किश्मिकी के लिए वो वहां के local media को से contact कर सकते हैं वो direct ही लोगों को आगे ला सकते हैं हम यहां पे रही के मैं और बरक prem जब हम पूल फपाल में इंटरनेशनल सेंटर पे गए हैं, हम एमनेसी इंटरनेशनल के पास जा रहे हैं, हम फॉरन आफिस के पास जा रहे हैं, हम सिपरी के पास जा रहे हैं, हम परलिमेंटेरियन्स के पास जा रहे हैं, हम यहां के ख़बारात में लख रहे हैं, तो हमारे प कश्मीर की गौवर्मन्ट को ये टॉस्क नहीं दिया जाएगा दुनिया इनकी बात नहीं सुनेगी मुझी एक ब्रेक का गाजरा ब्रेक में भी जा रहे हैं बहुत से जब वापस हाएंगे तो दोनों मेमान मौजूद हैं मौजूद में मौजूद हैं और बात हो रही है पाकिस्तान और पाकिस्तान के साथ-साथ मसला कश्मीर की कि वो किस तरह से हलकी जाने में बड़े मगर ता है कि तमाम वो सफारती पाकिस्तान के जो सफीर हैं पूल जुनिया में जो मौजूद हैं बड़ी अच्छी बात की रख सामने कि अर्वों रुपे उस पे खर्चा होता है मगर वो सफारती जो कह सकते हैं कि उसमें जो एसोपीस हैं उसमें रहते हुए भी बड़ा कुछ कर सकते हैं और कश्मीर भास को आगे बढ़ा सकते हैं वापा साइंगे तो बात करेंगे कि लिखता है कि जो मौब वतन अवर्चीज पाकिस्तानी वो कश्मीर के लिए क्या सोचते हैं और नौजवान नसल जो समझती है कि किस तरह से इस कश्मीर के मसले को हल देखना चाहती है किस तरह से उनके पास हल देख पापा साइंगे तो इस पर इंगाते हैं एक बार फिर प्रशामतीत किरता हूँ स्वीजन्स है और आज बात हो लिए पाकिस्तान के और पाकिस्तान के साथ साथ कश्मीर का बड़ा वो इशू जिस पर आलमी दुनिया इस वक्त सोई हुई है मगर मैं करता हूँ से कह सकता हूँ कि इस वक्त जो पाकिस्तानी है और खास तो पर अवर्सीज पाकिस्तानी वो जिस तरह से इस पास को लेकर आगे बढ़ रहे हैं आप में देखा होगा मुखलब अपर टीवी चैनल पे वक्तन वक्तन यो खबरे आती हैं तो सुईजन से और नेगर मुमालिक से कि पाकिस्तानी जिस तरह से इपिजाज करते हुए अपनी फैमिलीज को लेकर खास तोर पर इंडियन हाई कमिशन और इंडियन जो जान का नजाता है तरश्मिन्यों की नियों को देंगते गोगोई और इंडियन सिफ कम्यूटी ने अभरकूर और जो है और इंडियन सिफ कम्यूटी हैं साथ दिया और खास और वक्तन कम्यूटी हैं। लोद के सामने हिंदोस्तान से हैं। कि इस वक्त बच्चता जो जो नोजवान नसल है जो यहां पर जिन्हों ने आंग खो ली अवर्सीज जो पाकिस्तानी है उनके बच्चे जो है वो भी अमोमन हम देखते हैं सोचल मेडिया पे और हर जगा पे बड़ा जिस तरह से हमें आप लोग यहां पर एक्तिजाज करते ह पिछले दिमावी अच्चाज जहां पे हुआ उसके चोटे बच्चे बुज़रे खवातीन और नौजवान नसल की खाफी तरदाद देखके बड़ी कुशी मैसुस होती है बटेगे पाकिस्तान में कि अब जो है पाकिस्तानी इस तरह से इस पे पाकिस्पेट करते हैं यहा होंगर के माशाललह हमारे बच्चे जो हैं वो उनको बताए बगार ही एकुछ हमाएं बसल्ला की तरफ से महरबाने मेर्वानी समझाझ लें कि वह जिस तरह हम अपने मुल के लिए यहां रंजीदा है और तलब रहे हैं उसी तरह हमारे बच्चे भी बिल्कु उसी तरह हमार वह थोटी नसल जो है भी जहां जो पीड़ा हुए है वो भी हमारा सरमाया है जो हमने पाकिस्तान जो पीड़ा हुए और फिर यहां हिजरत करके आये हमसे जएदे वह इस मामले पर हम अपने मुझ के सहाथ मोही बवतन है और अपने मुझ से प्यार करते हैं तो यह हमें फखर कि से जबाते हैं उनका कंदार यहां परिफ़ चाहिए परिच्टे को भरफूर साह देना चाहिए जो आफिर चेंज को पादी भी मुए जो अफिर सधाकी केशमीर की बात करते पहें को किहते हैं कि पादे आरो दें अनरो पे बात करें उसकों कैसे देगते हैं नहायती अफसोस की बात है कि ये जो पी टी आई और नून लीग जो बीस तीस चारीस साथ से हुखोमत में रही हैं अभी जो देख रहे हैं कि उन्होंने क्या किया और क्या करते रहे हैं तो ये बड़ी मायूसियाद अगर पाकस्तान में किसी मुश्कल में है तो उसकी सबसे जो बड़ी बड़ा है ये दोनों लुघ पॉर्टी जो और य vorne और आप देख सिर जे लिए कि क्या करते रहे में हैं ये किसी से आपब्ड़ के छुपने हैं तो जुब ड़री में र समया रहे हैं हमmeरे जिल जो हें फून के आंसूर होता है कि हमारी ये रहनमा के क्या रहे स इसके लिए वोट लेके आए थे और इन्होंने क्या किया है तो यह जितनी भी जमाते इस वक्त या पिछले अर्से में एकितार में रही हैं उनके करदार जो है वो नहती अफसोस नात रहा है तो उसी की वज़ा से जो हम अभी पी टी आई की गोवर्मन्ट आई है उसने वो इ अज़ाना खाली हो तो किस तरह पूरा किया जाए तो मैं समता हूं कि यह लोग उखासकर हमारे जो लोग जो इंदखाबात में जाकर अपने लीडर मन्तखव करते हैं उनको सोचना चाहिए कि वह किसको वोट दे रहे हैं वो चाई पी कर बर्यानी क्खाकर अगर वोट देन रहे अचिने आजारि हो यह हमेशा हमेशा मैश्राया हाएं करतों। आझे टो पारी के बड़ी तो ऑफ जान में पॉज ने हमला है तो एक अच्छिशन कफिरगार्थ हो रही है। ईए फरीज और एसी महाँ रही है। तो मैं कहता हूं यह भड़ी मायूस कर दिहां रही है। कि वह भी कश्मीर कमेटी के सरवड़ा रहे और तभी धरसरत रहे समझते है कि इसवक्ट कश्मीर पास पे वाकिए इन टीम पार्टियूं का जो सेरे फेरिस पे वुक्तमगत बारी खंड आती रही है, तो अब इनका जो कश्मीर पास पे जो लाइन आफ एक्षन है या लुटता है नजर है आपको उसे ही जाजरा है जैके जी जैसे मैंने पहले का जो पार्लिमानी किश्मीर कमेटी है ये एक रिश्वत के तोर पे उसमें चेर्मैन को बनाया गया मेरे खाल में दोनों जो गौर्मेंट्स थी पीपल्स पार्टी और मुस्लम ली जनून दोनों ने मौलाना फदलरामान को रखा अब वो जितना आर्सा रहे वफाकी वजीर के बराबर वो मरात लेते रहे उनसे पूछा जाए कि इस सरसे मनों ने किश्मीर के लिए क्या किया है और किश्मीर कमेटी के जो बाकी अराकी ने यहां भी एक दफा क किश्मीर कमेटी के अराकी नाए थे उसमें हमारी मौला फ़ी हमनासर चेठा साथ ते उसमें नादर परवेज थे उसमें लियाक बिलोच वगरा सब लोग थे वो किश्मीर के काॉस को पहली तोची वो किश्मीर को समझते ही नहीं जैसे आपने खुद का सेकर्ड़ी वो इस एक सफ़र्टी वो है, अधरवाइज हैदराबाद का एक मसला था, हैदराबाद आज गुनिया को हैदराबाद भूल गया, जोनागड भूल गया, किशमीर का मसला जिन्दा होने और हमारा जो इमान है, मतलब पाकिस्तान ऐक खिते का नाम नहीं है, पाकिस्तान एक आइडिया और यही वज़ा है कि कश्मीरियों और पाकिस्तान के दिल जो है वो एक साथ धरते हैं वो दुनों एक दूसरे के दुख और धरत को तसलीम करते हैं और इसलिए वो चाहते हैं कि यहां पे वो हकुमते हों जो मुस्तहकम पाकिस्तान के लिए जो खुश्छाल पाकिस्तान के ल तो यह इस चीज़ की जो है वो बहुत जरूरत है और आपोजिशन को भी चाहिए कि आप सियसी इशूस पर आप इखतलाफ करें लेकिन जो नेशनल इशूस है जो कश्मीर काज है या गौवर्मन्ट जिसके लिए अच्छे स्टेप्स ले रही है उसमें उनको तावन करना चा जो चले जाएंगे और कश्मीर काज के लिए बात जो है वो फिर खटाई में पड़ जाएगी इसको तच्विश किया है जैसे हम एक बात करते हैं कि अभूमन हमारे हां टाक शो में यह जो हमारे अच्छे से बले तजिया निगा रहे हैं रॉइटर इंवाकिस मुक्ते नज मेरें और शापिंग में मस्रूब होते हैं और इसी तरह पिछले दिनों शेख रशीद साहब भी आपको नजर आया होगा कि अधिजाज करने गए थे और वो फुरा दिन सोते रहे और शापिंग करके वाबस बागए विफाकी गजीर हैं आज भी मुए मिसाले मिलती है तो ऐसे लोगों को किस तरह से फिरो हैं जी मेरी मैं यही तो अर्ज कर रहा हूं कि पाकिस्तान के सियासत दानों को पाकिस्तान के जो लोग है उनको बेनल कौमामी स्था पे कश्मीर काल्स को प्रोजेक्ट करने के लिए नहीं बेज़ना चाहिए पारलीमेंट की नम मैं कर दिया जाए कि यह किश्मीर काल्स के लिए आगे चाली ना सके तो हम भी यह चाहते हैं कि दुनिया के सामने बात करने के लिए दुनिया को मसला किश्मीर की नजाकर से अगाह करने के लिए किश्मीर खुद जाएंगे वह एक नेचरल सी चीज़ है कि जिस कुमेनिटी को जिस कोंगों जिसको तक्लीफ होती है. जब वो बात कर्ते हैं तो हो उनकी बात सुनते है rockets और यहाँ पर बेशमार हमारे जो ambassadors हाएं है हमारे जो parlamentarians हाएं हैं वो भी यह कहएते हैं कि कश्मी आप लोग जाएं आप लोग बात करें आपकी बात सुनेंगी. और हम यह हैं, हम जब उनको बताते हैं कि हम किश्मीर से हैं, हम आपको मिलना चाहते हैं, हमें फॉरन बलाते हैं, और जब हम जाते हैं, वो सामने हमारे मैप रखते हैं, वो बताते हैं, आप किस खिते हैं, आप किश्मीर की हिस्टी को किसा तक जानते हैं, क्योंकि यह लोग फॉर्न मिनिस्ट्र यूएन पे जा रहा है, ओईसी पे जा रहा है, यूर्पी यूइन में जाएं, तो उसमें अजाद किश्मीर के देखें, सरदार मसौुद साथ जो है, वो बड़े एक जीरिक अमबेसडर रहे हैं, वो चाइना में अमबेसडर रहे हैं, यूएन में अमब किश्मीर के जमन में, जो हमने खलतीयां नहीं हैं, हम उनका इहसास होना चाहिए, दूसरे चीज़ है किकिश्मीर का वाजिया वाज़i तॉर पे होनी चाहिए, कि गौभर्मेंट की नinkच्मीर की चाहिए है क्या, ये वक्त ऐमोशनल च्वलता ही, ये इक पर्मानिट होनी गौर्वर्मन्ट जो भी आए चली जाए लेकिन पॉलिसी एक हो और उस पॉलिसी पे जो माजी में की जाने वाली गलती है आप देखिए 47 में जब दो मुलक बने जो रियासत जम्हो किश्मीर थी माराजा उसने 12 अगर्स 1947 को पाकستان के साथ स्टेंड स्टेल एगरिमेंट किया था वही एगरिमेंट जो उसका ब्रिटिश गौर्रिम्मेंट के साथ था पाकिस्तान के साथ तो इलहाग हो गया था अब इस पे तहकीक करनी चाहिए कि वो स्टेंड स्टेल आग्रिमेंट क्यों नी चल सका सुरत इखाल है अगर बात की जाए बड़ा एहम मस्ला यह कि हुलियत रहनमा जैसे कि आपको भी पता है हमें भी पता है कि सब के सब दिर्टार है सबके के सबके पासपोर्ट लिये गए हैं इस वक्त सुरत इहाल यह है कि नाप उनको मीडिया पर आने की आजादी है टेलफ़न सर्विस बंदें इंटरनेट बंदें तो फिर इस तरह से जो हिंदुस्तान स्टेप ले रहा है तो आनवी दुनिया खामोश है नहीं समझ पा रही है क्या वज़ा है इसमें मेरा थोड़ा सा इफ़ाफ है और शायद ज्यादा लोग मेरी जो राय है या सोच है उससे मुत्विक नहीं होंगे लेकर हमें ये देखता है कि हमें एक मकार जूटे दुश्मन से पाला पुड़ाए वो हम अगर पिछले सतर साल जो है दुनिया बेनलग्वामी मौत्मालिक जो है उनको कायर नहीं कर सके और कश्मिरी जो है वो मल रहे हैं तो आएंदा भी अगर हम लोगों को कायर करने गद्य को कायर करने में अपना वक्त कर देंगे तो इसका मतलब यह है कहम अपने बच्चों को खुद मार रहे हैं मेरा इस नहिसमे है कि इसका एक है कैसे हल होगा इसमेर का हल जो है वो कैसे होगा क्या बाधचीश के होगा कभी भी नहीं होगा अगर सारी दुनिया अगर कहे कि हिंड्रान गुखषटी पर फिर भी वहाई नहीं मानेगा इस का हल सिर्फ एर सिर्थ एक ही है कि हमें अपनी गयरत जो है उसको जगाना होगा और हमें सर के साथ कफन भानगना होगा और हमें बढ़ने मनने के लिए ट्याहत होगा हमें ये पता है कि इस वक्त हिंदुस्तान के पास ये सलाहियत है कि वो पूरे पाकस्तान को खत्म कर दे और पाकस्तान के पास भी ये सलाहियत है कि वो पूरे हिंदुस्तान को खत्म कर दे हम एस नगरिये से आफ को जाना होगा मेरे ख्यार में मैं इस सोच से इकतलात नहीं करता है कि ब्लोगों को पयना अक्वामी तोर पर लोगों को समझायाआ चाया ओए उनको अपनी बात सम्झाएजाया लेकिन इसका हल कशमेर ने मसले का हल सिर्फ आक को अपनी कुर्बानी देना से और सर के पर पे कफन बांग कर अपलते हैं इसके लिए तो असके लिए कोई नहीं होगा नहीं बेस लेख और एक रिख कोई लाव नहीं कुजा रहा है आ चुकी है और पैसला पाकिस्तानी कौम ने करना है कि इस वक्त अगर हिंदुस्तान पूरी दुनिया प्रेशर डिवलप करे युनाइटिज नेशन प्रेशर डिवलप करे मगर उसके बावजूद वो बात नहीं मानेंगे तो मैं इस वात से समझू कि अब कौम एलान जंग के लिए तयार हो जाए मसले किश्मीर के वापस हैं तो इसी के बाना है एक बार प्रेश खुशाम दीद के अताम अपने प्रोग्राम और बात वरी है आज स्वीडन में बैठकर खास्तों परसा जमीने कश्मीर की और मसले कश्मीर किस तरह से हल हो सके मगर तैहे के दोनों बरे मुझस बेमान उनका नखर अपनी जगा पे बड़ा एहम है प्रेश च्जूर के लिए नम्बर वन के कश्मीर में मोजूद जो लोग आज़ा की लिए के जाए है के इस वक्च्मीर के साथ क्या हो रहा है नमबर दुछी बात बड़ा एहन है कि अब उन दुनिया चाहिए प्रेशर देवलब करें कुछ भी हो मगर अब कम से कम पाकिस्तान और पाकिस्तान की गोर्डमिंट को एक सीरियस मुट्टे के आखे तैहे कि एलान जंग का एलान करना चाहिए तब ही कुछ ने कुछ होगा य और पाकिस्तान जिसका से वक्तन वक्तन पाकिस्तान की रज़िया आजम और पाकिस्तान की हुपूमत और पाकिस्तान की अवाम आज़ाद कश्म्दी की अवाम चाहिए कि अच्छे प्रोस्जियों के नाते कम से कम हम जंग से बुरेस करते हैं तो आप समझते हैं कि इतनी ब प्रीदनीने ओड़ना हिंदोस्तान की और जल्दमादी भी इस फैसले जो कि अब मैं समझता हूं कि हमें यह तसलीम करना चाहिए जो कि शाइद हिदोस्तान में यह mean यह कि पाकिस्तान के इस इसको तस्लीम करता है कि इंदो स्थान में काफी Valid Ma Hill ludzi गुर्थभिए सबसें आपके दोस्त हैं। लजा हुएं पर ऐसे ढानिश्वर हैं। उर्भारत ऑफ तके भाप और खेट के लुत जो के हैं। केश्मीर के उन्धे के नाजर के हैं, अब ट्रम्प जो है वो मीडियेशन काई रहा है ये तीनों प्राइम निस्टर्स और ट्रम्प के जो ट्विट से अकाउंट से जो चीजे आई हैं उससे ये थाबत के मीडियेशन हो रही है और बैक डॉर इससे ज्यादा भी होगी दूसरा स्लामती कॉंसल में भी ये मसला गय लाइन दी हैं बहुत से लोग उनके जो है वो शहीद हुए है कि जो लाइन अफ कंट्रॉल पे और उनकी जानब से किश्मीरियों को जो है वो उनकी हकिक खुदरादियत की हमायर ये भी किश्मीरियों को तक्विय देती है अब जहां तक अभी ये कहा जा रहा था आप ने दुरसे फर्मायाई कि हंदुस्तान में भी बहुत से लोग हैं कि जो ये चाते हैं कि ये इस मसले को कछ पुछ हल किया जाए मैं यह कहा जा कहना चाऊंगा कि grab ,क मसाइल का हल नहीं पहते हैं दुसरी चीज़ जी जब्दा नहां होते हैं ंचाब होते हैं डूसी को थोड़े ठंडा करकी, जिखें जबाद को दोने क तरफ ठंडा है, एक तरफ कर आफ एक तक मेरे मौहज़त डिमानоворा, आफ के सामनेक लिए स्थीच प्राइमिस्टर की बात करूंगा कि इमरान झाल कहा के अगर एक कदम Hindustate आगे बढ़ाएगा तो जो तर्दाकरदास्पूच का कुल्चूर जो है वो बड़ा एक पाकिस्तान का पैसला होने जा रहा है जो कि सिफ कम्यूटीका जिसे मैंने का है कि वो हुगे एक मजभी ज़बात वावस्था हैं पाकिस्तान के साथ इस पे कोई शक ने घे बहुति था लेके भारत की घास्बाना पालिसी है शुरू से जालमाना पालिसी है भारत तो बात चीट पे आना ही नहीं चाह रहा था और पाकिसान है और इसने बड़े अच्छे स्टप्स लिये हैं उन्होंने हर तरह से कहा है कि हम इस मसले को हल करना च और इस मसले का हमको स्लूशन देखते हैं बलकि जब उनकी अमेरिकन प्रेजिडेंट से बात भी दूआं भी हमारे पाक्सानी प्राइमिस से यह का कि अगर यह लोग आपको धूआं देए तो असल में होना यह चाहिए कि धूजबातियत की फजा है यह थोड़ी सीकंब हो जब تک दूण intéress की फजांगी और बदकिस्मिन डिया ज्यादा से ज्यादा ज्यादाग़ा है अब दोनों तरफ जब जजबातियत होगी, एक तरफ यह होगी कि किश्मीर हमारा आटूटूल है, दूसरी तरफ होगी किश्मीर हमारी शारग है, उसके बाद किश्मीरी जो पिस रहाँगी, मसला हल कैसे होगा? मसले को हल करने के लिए दोनों फ्री कैन को ठंडे दमाग से सोचना होगा और कश्मीरियों को भी सोचना है के हमने माजी की निजबतां जो आज की हुकूमत थे और आज की असरी का यादा थे एक पेज़ पे नज़र आई क्योंके माजी में जन्म बुश्रफ और अमिया नवाज शरीफ पारगल की जन्में एक उस्कूर नहीं थे के सकते हैं कि नुट नजर पे और एक प्रेट फार्म पे नहीं थे एक पेज पे नहीं थे आज ज्यादा है अब बरकत साब आप भी समझें कि वाकितान ऐसा है माजी के और आज के नजबता है हाँ बिल्कुर मैं आपके जवाब देना से पहले मैं एक बात कहना चाहूंगा कि जन्ग जो है वो किसी की खौइश नहीं थी तो आप पर नहीं देख लिया कि हिंदोस्ताम के जहनियत क्या है उसने हमें कितने जखम दिये हम पे कितने जल्म हुए मुस्लमानों पे कितने ज समय तो कि उसका क्या है और मैं दूसरी बात यह कहना चाहरा हूं कि ठीक है अब यह नहीं है कि अगर यह मामला अब उठाया तो फिर यह सालूं चलता रहे नहीं इसको टाइम लिमिट में हल होना है और जब अगर कोई गुफटशनीत की बात आती है तो मेरा पेगां अपनी हुकमत के लिए और अपने आवां के लिए यह हैं कि हमारा सिर्फ एक नकते पे जो हुर होना चाहिए कुश् चाहिए और वो खुद अपने मुस्तक्बिल के लिए फैसला करें कि वो क्या चाहते हैं। इसके इलाबा हमारा कोई यह कई हाल जो है पहले पिछले जमाने में चलते रहें सुतले जो हाल है और दूसरा पता है कौन को से कितने पाकस्तान जो है आए दिन अपने मौकुफ को त को अपने मुस्तक्बिल का फैसला करने का हक देना चाहिए यह हंदुस्तान की जागीर नहीं है मैं यह को चाहँगा कि जोह दैक मैं हिंदुस्तान की हिख समझ सका हूं वो कश्मीर पर नहीं रोकेंगे वह पाक terrorists को problem को माはは के समय है कि िसको वापस लेना है उन्यर्मितtwo के कि अप़ादी द लगल गया, आपकाजे पाकिस्तान और सलइट के इसरफ जो लोग बसते हैं वो उन से ज्यादा पावरफुल हैं और अपकिस्तान पर्चान ज्यादा टिया और जिस तरह से एर्फोर्स का तयारा मार गिराया बिल्कुन नहीं पता अगर होता वो उनको पता होगा शायद होगा लेकिन वो हमने जो माजी में हमसे खर्फिय हुई हैं शायद वो समयते हैं कि सिगरा आगे भी चलता रहेगा तो अब मेरे ख्याल में इसको नाव और नेवर के साफ से इसको लेना पड़ेगा और अगर गु मिल्कुन साइल अपने हल करते हैं लोग देखिए यूरोप के मिसाल ले ले आप लेकिन हिंदोस्तान के जहनियत जो है मैं उस नतीजे पर पहुंचा हैं कि वो सिर्फ डंडे से मानती है इसके इलावा और कोई बात में मानती है आप यूरोप में बिढ़े हैं यूरोप के म देना फिर हंदुस्तान की पाकस्तान से रास्ते से खोते हुए दुनिया के मौमालिक में कारोबार की पैश्री करना था हैं कहां तक हम जा सकते हैं और हमें क्या करना है बदकिस्मती से हमारी जो अब तक की पॉलिसी रही है कि हम एक मौका गुजर जाने के बाद हम उस पर रियक्ट करती हैं ये रिसेंटि जब फरवरी में पाकस्तान ने हिंदुस्तान के दो त्यारे गराए और वो उस वकत पूरी दुनिया के स्क्रीन पे एक बार फिर मसला किश्मीर आ गया था और उस पर भी मैंने कॉलम लिखा था कि इस मौके को आप जाया ना होने दें कितनी देर तक अप रखेंगा आप आठ लाग दस लाग फोज भी किश्मीर में डाल दें तो नहीं रख सकते उसमें भी इंडिया का बंदा था वो प्रोफेसर लेवल का हिंदू था उसने सिर्फ मुसल्मान होने की वज़े से उसको जाप जाप लिया होती है यहांबे तो उनका नुक्ता नजर और मौकफ क्या है जी बिलकुल उनका भी नुक्ता नजर है जिस तरह बाकी एकलियतों के साथ है लेकिन जो बात का रहा तो उसको मैं जिस कॉंटिडियू करना चाहूंगा कि मौदी के जो मौदूधा इकड़मात हैं इन इकड़मात के वज़े से हमारी जो नौजवान नसल है या वो लोग जो पाकिसान बनने के बाद पैदा हुए है को कई तरह के हमारे बाद स्कॉलर्स वाल अठाते हैं कि पाकिसान नहीं बनना चाहिए था हम अकठे रहते तो मैंने यहाँ नहीं रहा है मैं रहा हॉज ten realistic सकना संब भारत में जो कई सवरे में भारत चकॉछ कर रही है यह एक और पाकिस्तान वहाँ फर मुर्क ersten बनेंगा किई पाकिस्तान बनेंगे और जो संजीदा किसम के भारती दानिशवार हैं वो खुद इस चीज़ खत्रे को महसूस कर रहे हैं यही चीज़ देखें काइद आजम पूरी उमर जो है वो अगास में वो कांगरस में रहे वो हिंदू-मस्लम इताद के पायंबर रहे उनके नाम पे बंबे में हौल बनायागा हिंदू-मस्लम इताद के पायंबर खा क्या वज़ा थी वो कांगरस को छोड़ गी यह 37 की जो कांगरसी रियास्ते थी जो नेरू रिपोर्ट थी यो बाकिस चीज़े थी अगर वो यह ना करते मुसलमानों को उनका राइट दे दे ते तो कभी भी मुसलमानों ने मुतालबा पाकिस्ता नहीं करना था और यह हाला आज कर रहे हैं और यह शहर तारी तारीक अपने आपको दोराएगी और वहां से नए पाकिस्ता जनम लेंगे मैं बच्छा बाइंजब की तरफ जा रहा हूं तो अब कुछ तह है कि हम अगर बात करें तो सबसे पहले आप समझते हैं कि पाकिस्तान को पाकिस्तान की गौर्डमेंट को युनाइटिज नेशन बे और आलवी स्था पर और दुनिया के जो वो मुमालिक हैं जहां पर सुफीर रहते हैं सपारती डेवल पर मसले कश्पीर को मजीद तेजी उस पर लाकर और दुनिया को बताना है यह अब समझते हैं कि अब यह हल जो है बस चंग की जड़ी है नहीं बिल्कुन मैं समझते हूं कि हमें हमारे मुलक को दौनों रास्तों पर दौनों ट्रैक पर चलना चाहिए एक तो बेन अकवामी तोर पर हम अपना नुक्ता नजर बियान करना चाहिए और दूसरी तरफ हमें अपने डू और डाई के लिए तियार रहना चाहिए ये दौनों चीज़ों पर आमने तो उससे पैसलार ने आईस पी आर के तरजबान ने वजीर दाखला ने वजीर खारजा ने वजीर इंट्रमेशन ने मुच्तर का प्रेस कांफरस्ट में हिंदोस्तान को और दुनिया को मैसेज दे दिया कि तमाम एक पेज़ पे हैं हम सरहतों की निग्राणी और कश्वीर के इशुस पे रात दिन चोकस आएं और हम जंग के लिए भी दे जा रहे हैं तो तो बित्ते होगा बिल्कुल ठीक है हमारी खुशकिसंती है कि पहली दफ़ा गौर्मेंट और मिल्टरी जो है वो एक पेज़ पे हैं पैले क्यों नहीं थे उसकी वज़ाद है कि मिल्टरी जो मुहिब वतन अधार रहा है और जो हमारी हकोमत में लोग थे वो मनाफक लोग थे ऑंटी की उनके नहीं बनuous लेकिन अब दौनों एक पेज़ पे हैं यह हमारी टाक्त है और हमें इस मौके को अब जाया नहीं करना चाहिए, मुदी ने जो हमें ये वक्त दिया है, हमें चांस दिया है, इससे हमें पूरा फाइदा उठाना चाहिए, और ये एक टाइम लिमिट के महीनों की बात है, इससे जादा आगे खेंचना नहीं चाहिए, उसमें कोई हल होना जब सब आप आप कैसा मिठें के खलकी जाने कैसे बढ़ा जाये, यानि कि जैसे मैंने कहा के मैसेज तो मिल गया है, इंटरनेशनली हिंदूस्तान को आद्मी सतापे, आप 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 पाकिस्तान और पाकिस्तानी लोग एक पेच पे हैं और जंग के लिए भी पाकिस्त पाकिस्तानी को भी तकवीद बिलती है, और एक मजबूत और खुशाल पाकिस्तान, हमारा ये फर्ज है, हर एक का, कि पाकिस्तान की खुशाली पाकिस्तान के इस तहकाम के लिए, जिस तरक से भी कोई काम कर सकता है, तो काम करें, दूसरा हम दुनिया को ये बताएं, कि उन्हें चाहिए कि पूरा एक फॉरन आफिस में पूरा एक प्रोग्राम होना चाहिए जिसके ताहिए वो दुनिया को भी ये बताएं और कश्मीर जो है वो उसकी आजादी जो है वो तक्दीर में लिखी है उसकी रिजन ये है कि 70 साल से इतने जबर, जलम, इतनी शाहदतों क मैं इस स्ट्रीम के देख रहे हैं कि अवर्सीज पाकिस्तानी वोगे वतन पाकिस्तानी तो है, मगर अगर कुदाना खासा ऐसे मुश्किल हाला हुए और जंग हो जाती है, तो आप क्या स्वीजन में होगे या उस मोर्चे पे होगे जहां पर आम पाकिस्तानी लड़ेंगे तेखे जंग के लिए बेशमार महाज होते हैं जंग के लिए सब लोग जो है वो मुर्चे के आपके आगज आके नहीं लटते जंग में आपको अपको हर तरह का फैरान्स भी चाहिए आपको की असुटेंट भी चाहिए आपको सफारती महाद भी आप लिए भामाद!! तो ऑवरसीज पाकिस्तानी जाहर है उजहां-जिस जिस शौबे में। जिस्टिस लोगों GESPARTIZ है।ो पूरी शिदत के साथ, मुहबत के साथ, अपने पाकिस्तान की निफा के लिए, कश्मीर की अजादी के लिए, बिल्कुल सफ्यवल में नज़र आएंगे, इसमें कोई शक्त नी होना लेगे। मैं इस बारे में ये कहूंगा, कि मेरे फून का आखरी कत्रा भी अगर मुल्क के लिए भाएगा, तो मेरे लिए वह एक फखर की बात होगी, और एक शहादत का मुकाम दर्जा होगा, मैं खुशी खुशी जो है, इससे मैं सारू होगा। बहुत बहुत हो दिया, वजगर साब आपने वक्टिताला मेरे प्रूराम के लिए, और रग्साब आप कभी पोश्च जो दिया, और लिता है, कि वजगर साब ने भी बार बड़ी अच्छी बात की, और रग्साब ने बहुत है, कि जिससे सपाई सालार ने कहा, आक्री पुन के कद्रे तक, चाहे वो सिपारती बहाथ हो, पशेली बहाथ हो, यह पिर पाकिस्ताने, हिंदुस्तान już खोधना खास, अबिर ऐसीं पहल करता है तो अवर्सीस पाकिस्ताने भी अपने आखरी पून के गत्रे तक कश्विरी उभाई के विए ड़ने के लिए तेयार है। आपकरी को अजास दीजिए।